नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। रामकुमार गौतम सफीदों से BJP के विधायक मंत्री पद को लेकर BJP पर दबाव बना रहे थे। BJP पर दबाव बनाते रामकुमार गौतम को लेकर ये भी संकेत मिल रहे थे, विधानसभा अध्यक्ष रामकुमार गौतम को बनाया जा सकता है, लेकिन कृष्ण मिड्डा, हरविंदर कल्याण के मुकाबले रामकुमार गौतम को जगह नहीं मिली। कृष्ण मिड्डा डिप्टी स्पीकर पद पर बैठे हुए नजर आए तो वहीं हरविंदर कल्याण को विधानसभा अध्यक्ष बना दिया गया। रामकुमार गौतम अब शांत हैं, लेकिन शांति के पीछे बड़े तूफान के संकेत मिल रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि किसानों का मुद्दा भी एक बार फिर से हरियाणा में गर्माता हुआ नजर आ रहा है। वहीं दूसरी तरफ यौन शोषण के मुद्दों पर भी कई अफसर यहां पर लिप्त नजर आ रहे हैं। एसपी पर ही कई गंभीर आरोप लग रहे हैं। विनेश फोगाट के जरिए कई बड़े सबूत दिखाए गए, कई बड़े खुलासे किए गए, BJP पर हमला किया गया। जो BJP चुनावी मैदान में उतरते हुए दावे कर रही थी किसानों के मुद्दों पर, युवाओं के मुद्दों पर, महिलाओं की सुरक्षा पर, नशा मुक्त हरियाणा को लेकर, वो तमाम दावे फीके साबित होते हुए नजर आए। अब एक तरफ रामकुमार गौतम के जरिए ये दावा किया जा रहा है कि रामकुमार गौतम भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा तो हैं, लेकिन मंत्री पद ना मिलने को लेकर, स्पीकर ना बनाए जाने को लेकर रामकुमार गौतम बड़ी बगावत भी कर सकते हैं। रामकुमार गौतम ने अगर कदम congress पार्टी की तरफ बढ़ाया तो रामकुमार गौतम कई विधायकों के साथ भी जा सकते हैं, क्योंकि BJP में कई ऐसे विधायक हैं जो मंत्री पद की लालसा रख रहे थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के तहत मंत्री पद उन्हें नहीं सौंपा गया। यहाँ तक कि विधानसभा चुनाव में कई ऐसे पूर्व चेहरे भी थे जो दोबारा से टिकट की मांग कर रहे थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उनकी जगह नए चेहरों को मौका दिया। अब देखना होगा कि रामकुमार गौतम को लेकर जो संकेत मिल रहे हैं कि जननायक जनता पार्टी को छोड़कर BJP में आए मंत्री पद को लेकर, अब मंत्री पद ना मिलने को लेकर क्या congress पार्टी या अन्य पार्टी का रुख करते हुए रामकुमार गौतम नजर आ सकते हैं।